क्या BSNL को अब टाटा ग्रुप खरीदेगा? Jio और BSNL में अब होगी सीधी टक्कर। Jio, Airtel और वीआई का अब खेल खत्म करेगा Tata. BSNL जो कि एक सरकारी कंपनी है, लेकिन सरकार इसमें शायद ज्यादा इंटरेस्टेड है नहीं, लेकिन अब सरकार को इंटरेस्टेड होना पड़ेगा क्योंकि टाटा ग्रुप की एंट्री हो चुकी है BSNL के अंदर। और टाटा ग्रुप ने यहाँ पर BSNL को सबसे बड़ी फंडिंग दे दी है उन्नीस हजार करोड़ रुपए की, और ये भी अनाउंस कर दिया है कि अगले एक साल में BSNL 5G सर्विस को लॉन्च कर देगा। पिछले पाँच दिन में BSNL में लगभग सत्तर लाख यूजर्स जुड़ चुके हैं। अदर प्राइवेट कंपनियों से अपनी सिम पोर्ट करवा के BSNL के साथ जुड़ चुके हैं। अभी आगे वीडियो में इसके बारे में भी बात करेंगे कि BSNL को बर्बाद होने का सबसे बड़ा कारण क्या है। और सत्तर लाख सिम एक बार में पोर्ट करते ही पिछले चार दिनों के अंदर सत्तर लाख यूजर्स ने जो BSNL ज्वाइन किया है, उसके बाद प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों में बहुत बड़ी हड़कंप मच चुकी है, क्योंकि जब से BSNL के अंदर टाटा ग्रुप की एंट्री हो चुकी है उसके बाद यूजर्स का जो भरोसा है वो हंड्रेड परसेंट हो चुका है। और टाटा ग्रुप के एंटर करते ही यहाँ पर ट्राई ने भी अपने हाथ खड़े कर दिए। ट्राई ने कहा कि अब जब टाटा ग्रुप एंट्री कर चुका है तो हम इसमें कुछ इंटरफेयर नहीं कर सकते, और प्राइवेट कंपनियों को वार्निंग भी दी है कि वो अपने प्राइस को थोड़ा कंट्रोल में रखें और सर्विस को जो रूरल एरियाज हैं वहाँ पर ज़्यादा बेहतर करने की कोशिश करें। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि शायद दो हज़ार नौ वाला समय आने वाला है, क्योंकि दो हज़ार नौ में जैसे BSNL एक अच्छा मार्केट में काम कर रहा था, सेम उसी तरह टाटा ग्रुप के घुसते ही अब BSNL दोबारा से पिछले तीन महीने के अंदर BSNL ने लगभग तीस हजार, बत्तीस हजार टावर लगा दिए हैं। और टाटा ग्रुप ने तो ये भी अनाउंस कर दिया है कि अगले एक साल के अंदर BSNL पूरी इंडिया में 5G सर्विसेज चालू कर देगा। लेकिन Jio को तो अब एक ही चीज़ बचा सकता है, और BSNL के लिए यहाँ पर अब सारे दरवाजे खुल चुके हैं कि BSNL दोबारा से मार्केट का डेटा किंग बन सकता है। BSNL को मार्केट का डेटा किंग बनाने में सबसे बड़ा हाथ होगा the legend man of India mister ratan tata, क्योंकि टाटा ग्रुप हमेशा ट्रस्ट बेचता है और इस वजह से लोगों का सबसे ज्यादा भरोसा है टाटा पर, और जिसकी वजह से BSNL दोबारा से मार्केट में अपने पैरों पर दौड़ेगा, बहुत तेजी से दौड़ेगा। एक अगले एक साल के अंदर BSNL कहां से कहां पहुंचने वाला है। और ये जो प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियां हैं शायद इनको अब दोबारा से अपने प्राइस को रिवर्स लेना पड़े, अपनी गाड़ी को रिवर्स लेना पड़े। जो महंगाई की गाड़ी ये स्पीड में जा रही थी उसमें अब ब्रेक लगेगा तगड़ा वाला, क्योंकि BSNL अपने रिचार्ज प्लान को इन प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों से लगभग 45% सस्ते में बेच रहा है। यहाँ पर मैं एक प्लान का जिक्र करना चाहूँगा। BSNL का एक प्लान है वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, जिसमें आपको दो जीबी डेटा पर डे मिलता है, अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती है और हंड्रेड एसएमएस पर डे मिलते हैं, जो कि ये ओनली 199 रुपीज़ में आपको मिलता है। Jio इसी को 349 में बेचता है, Airtel और VI इसी को 379 में बेचते हैं। और इस बार आम पब्लिक ने गवर्नमेंट को टारगेट नहीं किया, क्योंकि पिछली बार क्या हुआ था या उसके पहले क्या हुआ, जब इन प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों ने प्राइस हाइक किए थे तो यहाँ पर आम पब्लिक ने सीधा गवर्नमेंट को पकड़ा था। लेकिन इस बार आम पब्लिक ने गवर्नमेंट को छोड़कर सीधा प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों को ही लात मार दिया और TATA ग्रुप के एंटर करते ही BSNL की जो रेपुटेशन थी वो कहीं और ही पहुंच चुकी है। और इसलिए आम पब्लिक अब अपना गुस्सा Jio Airtel VI को छोड़कर और BSNL के साथ जुड़कर निकालने वाली है, क्योंकि यहाँ पर पब्लिक ने पूरा मूड बना लिया है। पिछले एक हफ्ते के अंदर 70 से 80 लाख लोग प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों को छोड़ चुके हैं और BSNL के साथ जुड़ चुके हैं, क्योंकि इस बार प्राइस हाइक होने के बाद पब्लिक इन प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों से भी, सरकार से भी बहुत ज़्यादा नाराज़ है और इसलिए अब वो BSNL ज्वाइन करने के पूरे मूड में है। देखो, एक चीज़ आपको पता होना चाहिए कि जो प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियां हैं वो आपको रूरल एरियाज में कम मिलेंगी, लेकिन ये मेट्रो सिटीज़ में आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगी। आप शहरों में चले जाइए, वहाँ पे आपको BSNL मुझे लगता है कम मिलेगा, लेकिन ये Jio Airtel VI आपको भरपूर नेटवर्क के साथ अच्छी स्पीड के साथ मिलेंगी, क्योंकि देखो इनको कमाना है पैसा, इसलिए ये शहरों में रहती हैं और BSNL जो है वो पूरे देश को जोड़ के चलता है, इस वजह से शायद घाटे में है। और भी आगे बात करेंगे कि BSNL का घाटा क्यों हुआ, किस रीजन से BSNL बर्बाद हुआ था 2009 में। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ा रिजल्ट है BSNL के बर्बाद होने का, सबसे पहला है कि BSNL अपनी सर्विस के कारण सबसे ज़्यादा बर्बाद हुआ। दूसरा, अपने स्लो स्पीड के कारण बर्बाद हुआ, क्योंकि जब ये प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियां two G, three G, four G की तरफ बढ़ रही थी तब यहाँ पर BSNL 2G पर ही काम कर रहा था। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये निकलता है कि आखिर BSNL 2G पर ही क्यों काम कर रहा था, वो इतनी स्लो स्पीड में क्यों चल रहा था? क्योंकि BSNL तो एक सरकारी कंपनी है, लेकिन सरकार ही जब उसको प्रमोट नहीं कर रही है तो कैसे हो सकता है सरकार प्रमोट कर रही है यहाँ पर प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों को, और जिसका सबसे बड़ा रीजन है BSNL को बर्बाद करने का। लेकिन शायद अब सरकार को भी पता चल चुका है कि यहाँ पर आम पब्लिक जो है वो अब सारा मामला समझ चुकी है, इस वजह से BSNL को दोबारा से मार्केट का डेटा किंग बनाने के लिए पब्लिक ने अपने हाथ आगे बढ़ा दिए हैं, क्योंकि 16 साल बाद BSNL दोबारा से मार्केट में डेटा किंग बनकर तैयार होने वाला है और उसके बाद वो इन टेलीकॉम कंपनियों पर राज करने वाला है फिर से। देखिए, आपको याद हो 2016 में जब Jio ने एंट्री मारी थी टेलीकॉम इंडस्ट्री में, तो Jio ने सब कुछ फ्री दे के उसके बाद बहुत सस्ते, बहुत चीप प्राइस पर अपने प्लान्स दे के और यूजर्स को अपने साथ जोड़ा था, लेकिन अब वो उसी के कारण बर्बाद भी होने वाला है। प्राइस सस्ते करके Jio ने यूजर्स को अपने साथ जोड़ा, लेकिन अब प्राइस महंगे होने की वजह से यूजर्स खुद ही उसको छोड़कर अब बाहर चले जाएंगे, वो BSNL के पास चले जाएंगे, क्योंकि अभी सबसे सस्ता जो प्लान दे रहा है रिचार्ज का वो दे रहा है BSNL।
और BSNL के ऊपर अब ट्रस्ट भी बन चुका है, क्योंकि यहाँ पर ट्रस्ट का मालिक TATA ग्रुप एंटर कर चुका है। और TATA की एंट्री जहाँ पर होती है वहाँ पर आम पब्लिक का पूरा भरोसा हो जाता है, क्योंकि TATA ने अपनी पूरी संपत्ति का 70 परसेंट देश को दान कर दिया है। तो आप सोच सकते हैं कि TATA के अंदर शायद लालच नहीं है और इसलिए TATA ग्रुप एक बहुत अच्छे से यहाँ पर BSNL को संभालेगा। और टीसीएस की एंट्री होने का मतलब कि टीसीएस इतनी बड़ी कंपनी है TATA कंसल्टेंसी सर्विस कि BSNL को कहाँ से कहाँ पहुँचा सकती है। वो चाहे तो अगले छः महीने के अंदर या उससे भी कम समय में BSNL को 5G पर स्विच कर सकती है पूरी ऑल ओवर इंडिया में, लेकिन वो थोड़ा सा धीरे करेंगे। और उन्होंने एक साल का एस्टिमेटेड टाइम लिया है BSNL को पूरे नेटवर्क पूरी इंडिया के साथ 5G पर स्विच करने के लिए। और अब अलग अलग जगहों से मेरे पास कई सारे कमेंट आए हैं वीडियो में कि BSNL की सर्विस उनके यहाँ कहीं ना कहीं इन प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों से अच्छी हो गई है। जितनी स्पीड उनको Jio में मिल रही है उससे थोड़ा सा ज़्यादा स्पीड ही अब उनको BSNL 4G में मिल रही है। इसका जो मैंने बताया भी आपको कि सबसे बड़ा कारण है BSNL ने लगभग बत्तीस हज़ार टावर लगा दिए हैं पिछले तीन महीने में, और अगले छः महीने में BSNL एक लाख 4G tower लगाने वाला है। और उसके बाद अगले फिर छः महीने में BSNL और ज़्यादा टावर लगा के पूरे नेटवर्क को एक बार की 5G पर स्विच करने वाला है। तो देखिए BSNL के अंदर TATA ग्रुप की एंट्री होने का मतलब कि अब BSNL की टक्कर सीधा Jio और सभी प्राइवेट टेलीकॉम कंपनियों से होने वाली है। और यहाँ पर ये प्राइवेट टेलीकॉम कंपनी अपने प्राइस दोबारा से रिवर्स जरूर लेंगी आने वाले कुछ टाइम के अंदर, क्योंकि मैंने अभी बहुत सारे ट्विटर पर ट्रेंड देखे हैं। अभी दो तीन आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, ट्विटर पर ये ट्रेंड चल रहा है पिछले एक हफ्ते से ज़्यादा, Jio बाइकआउट का और BSNL पोर्ट करो का, ये हैशटैग एक्स पर ट्रेंड कर रहे हैं। तो आज का ये वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं और पूरी जानकारी मैंने देने की आपको कोशिश करी है कि TATA ग्रुप की एंट्री कैसे BSNL के अंदर हुई है और BSNL अब तबाही कैसे मचाने वाला है, मार्केट का डेटा किंग कैसे बनने वाला है। सो I hope video आपको समझ आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं कोई एक और बढ़िया वीडियो लेकर, तब तक के लिए देखिए अगला वीडियो।